Welcome to my channel step two kitchen. इमली की खट्टी मीठी चटनी है आज की रेसिपी। मार्केट से कहीं ज़्यादा टेस्टी और गाढ़ी गाढ़ी चटनी आप खुद घर पे बना सकते हैं। और जब भी कभी समोसा, दही वड़ा या चाट बनाते हैं तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और सबसे ख़ास बात होती है कि आप इसे एक बार बना के फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। आप यदि इस चैनल पे फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और रेसिपीज़ को ट्राई ज़रूर करें। स्टार्ट करते हैं इमली की खट्टी मीठी चटनी की रेसिपी। इसके लिए इमली लेंगे हंड्रेड ग्राम। यहाँ पे मैंने जो इमली ली है उसमें बीज नहीं है। यदि आपके पास जो इमली है उसमें सीड्स हैं तो आप वो भी ले सकते हैं। सबसे पहले इसमें पानी डाल के इसे अच्छी तरह से वॉश करना है। यदि आप मार्केट वाले रेडीमेड पल्प से चटनी बनाते हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखें कि उसमें सॉल्ट बहुत ज़्यादा डला हुआ आता है। इस रेसिपी को इमली से बनाने में थोड़ी सी मेहनत ज़्यादा है, लेकिन चटनी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो आप इसे इस तरह से एक बार ट्राई करें। अब इसमें लगभग दो कप डालना है गर्म पानी और इसे दो घंटे के लिए भिगोना है। गर्म पानी डालने से इमली बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएगी। आप देख सकते हैं। इसे अच्छी तरह से हाथों से मैश कर लेंगे और अब इस पल्प को चलनी से छान लेना है। चलनी से छानने से इसमें जितने भी रेशे या फिर कोई सीड्स है तो वो अलग हो जाएगा और पल्प बहुत ही साफ बन के तैयार होगा। इमली का पल्प तैयार है। अब एक पैन में एक छोटा चम्मच डालेंगे तेल, उसमें डालना है एक छोटा चम्मच जीरा, वन फोर टीस्पून डालेंगे हींग और अब इसमें डालना है इमली का पल्प। इसे मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसे पकाना है। अब यदि यहाँ पे आपने जो पल्प बनाया है वो थोड़ा सा ज़्यादा पतला है तो इसे थोड़ी ज़्यादा देर के लिए पकाएं। अब इसमें डालना है मीठा। मीठे के लिए मैं इसमें डालूंगी गुड़ हंड्रेड ग्राम और चीनी डालेंगे दो से तीन चम्मच। यहाँ पे मैं गुड़ और चीनी दोनों डाल रही हूँ, बट यदि आप इसे गुड़ से बनाना चाहते हैं या फिर सिर्फ चीनी से बनाना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। और मीठे का रेशो रहता है, जितना आप इमली लेते हैं उतना ही इसमें डलता है मीठा। लेकिन गुड़ और चीनी दोनों डालने से चटनी का कलर भी सुंदर आता है और चटनी बनती भी बहुत टेस्टी है। अब गुड़ और चीनी पूरी तरह से घुल चुके हैं। इसमें डालेंगे मसाले। मसाले के लिए इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच डालना है काली मिर्च का पाउडर, ये है ड्राई जिंजर पाउडर या जिसे सौंठ का पाउडर कहते हैं, आधा छोटा चम्मच, ये ज़रूर डालें। भुने हुए जीरे का पाउडर डालना है आधा छोटा चम्मच।
काला नमक है वन फोर टीस्पून और नमक डालेंगे आधा टीस्पून। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट इसे और पकाना है। अब चटनी ऑलमोस्ट बनके तैयार है। ये है मेलन सीड्स, जिसे खरबूजे के बीज कहते हैं। इन्हें हल्का सा रोस्ट कर लेंगे और एक छोटा चम्मच डालना है। ये टोटली ऑप्शनल है, इससे टेस्ट में कुछ भी डिफरेंस नहीं आएगा, बट दिखने में ये बहुत सुंदर लगते हैं। मेलन सीड्स डालने के बाद में गैस की फ्लेम को तेज़ करें और जस्ट इसमें एक बॉयल आएगा, फिर गैस को ऑफ कर देंगे। और चटनी की थिकनेस को चेक करने के लिए एक चम्मच को डिप करें, उसे कुछ सेकंड के लिए ठंडा करेंगे और इस तरह से चेक करेंगे। इससे आपको पता चल जाएगा कि ठंडा होने के बाद में चटनी कितनी ज़्यादा गाढ़ी होगी। अब इमली की चटनी बनके तैयार हो चुकी है। इसे ठंडा करेंगे और एक जार में डाल लें। आप इसे फ्रिज में रख के एक से दो महीने के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये थी इमली की खट्टी मीठी चटनी। नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्दी मिलेंगे। Thank you for watching my video. Bye.